शायर के अच्मेर उदेपर रोडी सिद बलार चुराहे पर सोमवार को एक मारूती कारचालक ने एक बाई को टक कर मार दी हादिसे में बाई पर सवार पिता की मोके पर ही मौत हो गई जबकि बाई के पीछे बैठा पुत्र गंभी रूप से खायल हो गया हादिसे के बाद मोके पर एकतरी थुई भीर ने गंभी रूप से घायल को उपचार हितु एक एच भिजवाया जहाँ पर उसकी हालत ज्यादा खराब होने के कारण उसे प्रात में खुपचार के बाद अच्मेर के लिए ज्याफर कर दिया उधर हादिसे की जानकरी मिलते ही सिदर्थाना पुलिस ने मोके पर पहुचकर शव को कबजे में लेकर राचकी अमरत को चिकिस साले की मौचरी पहुचाया सड़क हादिसे में मोत का शिकार हुए व्यक्ति की पहचान शक्रोदीन पुत्र लाडू का ठात के रूप में हुई है वही घायल की पहचान सोहेल पुत्र शक्रोदीन के रूप में हुई बताया जा रहा है कि दोनों पिता पुत्र बाईक पर सवार होकर अपने गाउं शोपुरा घाटा बानुला थाना मसुदा से रिको एरिया में मजदूरी के लिए आ रहे थे इर्जवान बलार रोड चुराहे पसड़क पार करने के उज़रान एक मारूतिक चालर ने बाईक को टकर मार दी जिसके कारण पिता की मोके पर ही मौत हो गई जबकि पुत्र गंभी रूप से खायल हो गया दौपहर को परिजनों के एकेश पहुशने के बस दर्थाना पुलिस ने पंचनामा तयार कर शवका पोस्मार्टम करवाने के बाद लाश अद्दिम संसकार के लिए परिजनों के सुपुर्दिकी पुलिस ने मारूतिक चालर के खिलाफ मामला दर्जिकर जाज शुरू कर कर दो के लिए